हेलो स्टुडेंट्स गूद मॉर्निंग तोडे वी आर गूंग टू स्टार्ट पार्ट नमबर फॉर ओफ इन दा प्रीविज वीडियो वी डिस्कस्ट बाउट दिफ्रेंट लिबरल एफर्ट्स अगेंस्ट मोनार्की जैसे हमने फ्रैंक्फर्ट पार्लियमेंट के बारे मे जो 1848 में बुलाएगे थी 18th में 1848 फ्रैंक्फर्ट सिटी में आज हम शुरू कर रहे हैं सोर्स सी के साथ सोर्स सी दिस इस दा सोर्स सी अबाउट इफ्रेंट विवर्स ने दिफ्रेंट तिंकर ने विमें के लिए जो लिबर्टी और इक्वेलिटी है उसके बारे में दिफ्रेंट आइडियाज दिये हम आपको याद होग में जैसे मैं भी आपको बताया यह आपको याद रखना है कि कार्ल वेलकर जो है वो विमेन की एक्वेलिटी के फेवर में नहीं था बिकोज ही डिफाइड नेचर है इस ट्रोंगर बॉल्डर और फ्रियर और विमेन को उसने बताया कि वो किस तरह से वीकर है डिपेंडेंट है और टिमिड तो इसलिए इस तरह के आइडियाज यहाँ पे थे लुई ओटो पीटर्स फेमिनिस्ट 18-19 में बारत हुआ था 95 में डेथ हुई थी वो जब पोलिटिकल अक्टिविस्ट फॉँ फाइंड विमेन्स जर्नल और सबसेक्वेंटल फेमिनिस्ट फेमिनिस्ट पोलिटिकल एससेशंट फेमिनिस्ट क्या होता है कि दोज पीपल फेमिनिस्ट दोज पीपल वो फाइट फॉर एकवालिटि फॉर विमेन जो women और men को equal मानते हैं और equality maintain करने की बात करते हैं वो होते हैं feminist तो he was in favor of equality for men and women यहाँ different ideas आगे after that one another example of anonymous reader of same newspapers and the following letter to the editor 25 June 1850 को and he was completely opposed the inequality among men and women तो इसलिए वो क्या कहते थे कि equality होनी चाहिए it is indeed ridiculous and unreasonable to deny women political rights even though they enjoy the right to property which they make use of so in this way we can understand that if men and women are not provided with equality that was called injustice तो यह example साब को याद रखने है now we are coming to the next topic of this chapter the topic is the making of Germany and Italy dear students इसी पार्ट में हम आगे पढ़ने वाले हैं Germany और Italy के unification को ठीक है the unification of Germany and Italy the process of unification of Italy and Germany unification क्या होता है कि जब कोई country different parts में divide होती है for example Germany and Italy were both divided into different parts before unification तो वो सारे part मिला के अगर हमें एक country बना दे तो उसको हम कहते हैं unification तो इस पार्ट में हम लोग Germany और Italy के unification के बारे में पढ़ेंगे सबसे पहले बात करते है जर्मन युनिफिकेशन की can the army be architect of a nation ये जर्मन आर्मी के effort से जर्मनी को unified किया गया तो युनिफिकेशन से पहले जर्मनी was divided into various states आपको याद होगा we discussed about federation of 39 या confederation of 39 states तो ये जो 39 अलग-अलग states थे जैसे हमने देखा था इनके अंदर कितने सारे जो है measurements, weights, etc कितने सारे diversities वहाँ पे थी या फिर differences कितने सारे थे variation कितना ज़दा था इसको दूर करना और सभी states को unified करना it was very tough and very challenging process लेकिन ये process जो है initiative किसने लिया ये लिया प्रसिया ने प्रसिया जो जर्मनी का leading state था उस समय प्रसिया ने ये जो है initiative लिया and जैसे हमने example लिया as you have seen nationalist feelings were widespread among middle class Germans 1848 में आपने Frankfurt Parliament का example लिया तो definitely states को unified करने का process वहीं से शुरू हम जो है मान सकते हैं लेकिन in fact अगर German unification की बात करें तो liberal जो initiative है वो काफी important थे to nation building was however repressed by the combined forces of monarchy and the military supported by the large landowners called junkers तो large landowners क्या थे जो बड़े जमींदार होते थे उनको junkers का जाता था प्रसिया के थे from then on प्रसिया टुक on the leadership of the movement for national unification तो प्रसिया ने initiative लिया जैसे मैंने आपको बताया और प्रसिया की initiative लेने में सबसे बड़ा important role था और उसको हम architect of German unification कह सकते हैं और प्रसियन army और bureaucracy की help से उसने इसको unified करवाया थ्री wars fight किये उस्ट्रिया, डेन्मार्क और फ्रांस तीनों wars जो है वो जर्मन जो confederation था अलग-अलग इन तीनों powers का वहाँ पे annexation था तो इनको हराने के बाद वो सारे state जो है वो प्रसिया ने जर्मनी के अंदर मिला लिया और इस तरह से जर्मनी का unification January 1871 में हो गया तो उससे में जो प्रसिया के king थे William first he was proclaimed German emperor पहले emperor यानि की जर्मनी के पहले ruler William first बन गए और वर्सेल्स में एक ceremony होती है इसके लिए on the bitterly cold morning ये description है जो वहाँ पे ceremony हो रही थी 18 January 1871 an assembly comprising the princes of German states representatives of army important Persian ministers including chief minister Otoon Bismarck gathered in the unheated hall of mirrors in the palace of Warsaw to proclaim the new German empire headed by Kayser William first of Prasya तो कुछ question आपको याद रखने है इसमें इसमें बनते हैं जैसे सबसे पहले तो ये जो ceremony हो रही थी 18 January 1871 को इसमें कौन-कौन लोग आये थे राइट? date is not so important लेकिन जस्ट आपको 1871 जैनवरी थोड़ा याद होना चाहिए German state से different types के जो princes थे वो आये थे representatives लोग आये थे आर्मी के और Persian ministers थे और जिसमें Otoon Bismarck जिसको हम architect of German unification कहते हैं chief minister वो भी आये थे So this was the nation building process in Germany had demonstrated the dominance of Persian state power यह आपने देखा इसमें Prussian measures and practices often became a model for rest of Germany यह भी आपको याद रखना है कि Prussian जो है उसके principles ने काफी ज़्यादा important role यहां play किया और उसी के rules, regulations को यहां पे ज़्यादा था follow किया गया If you see this picture, you can see in this picture carefully The Proclamation of German Empire in the Hall of Mirrors at Versailles यह इसका building का नाम भी आपको याद रखना है And Anton Von Werner At the center stands the Kesar and Chief Commander of Persian Army General Von Rohn यह भी नाम आपको याद रखने है और Bismarck, Otto and Bismarck भी वहां पे आपको दिखाई दे रहे है So this was of, we can say, the process of German Unification यहां पे आप इसमें map में देख सकते हैं आप Germany की Unification को 1866 से 1871, 1866 to 1871 जहां पे प्रस्या before 1866 आपको दिख रहा है इस color में, this one, this color, this color and conquered by Prussia in Austro-Prussian War यह yellow color से आपको दिख रहा है, this area यह 1866 में annex किया गया और Austria ने जिन territories पे annexation कर रखा था इस वोज Austrian Empire तो 1867 में उसको भी छीन लिया गया और फिर उसके बाद प्रस्या को जर्मनी से एक confederation यह जो confederation है, Prussian इसमें मिला लिये गये थे 1867 में, after that Southern Germany जो है, state जो है यह वाले, जिसको हम, जिसमें Brittenberg आ गया, Eden आ गया और Bavaria आ गया यह 1871 में मिला लिये गये थे and won by Prussia and Franco-Prussian war 1871 so this area, this area was secured by Prussia in 1871 जब France के साथ उसका war हुआ था so this was the process of Germany, unification of Germany now, Italian unification or Italy unified Germany की तरह ही, Italy का भी यही था कि different states में, it was divided at that time अगर हम बात करें तो Italy, जो है unification से पहले seven states में divided था कितने state में, seven states it was divided into seven states और हर state में अलग-अलग rulers थे अलग-अलग system था, लेकिन अगर सिर्फ Sardinia, Piedmont की बात करें सिर्फ एक state की बात करें तो सिर्फ इसी state में Italian princely ruling system था, यानि कि Italy के prince यहाँ पे शाषन करते थे otherwise, northern जो state थे वहाँ पे Austrian Habsburg का शाषन था, center में pop और south में Bourbon Kings of Spain ये तीनों आपको याद रखने है, dear students कि अगर हम Italy की बात करें तो Italy के north, north में किसका ruling था? Austrian Habsburg का जो विदेशी rule था center के states के अंदर pop का था और south के state में Bourbon Kings of Spain का था, इनको हरा के और फिर Italy को unified किया गया, it was the process difficult process and this process was led by the different kinds of revolutionaries, जोनों ने बड़ा important role play किया, जिसमें Jesse V. Mejney का नाम आता है Gary Baldy का नाम भी आता है तो Italian language जो है not acquired one common form and still had many regional and local variations at this time before unification ये आप देख सकते हैं, ओटोवन बिसमार्ग, जर्मन यूनिफिकेशन के लिए जो है, हमने पढ़ा था इसमें जो role प्रसिया ने जर्मन यूनिफिकेशन में play किया, the same role was played by Sardinia Piedmont Sardinia Piedmont in the process of unification of Italy और जो role ओटोवन बिसमार्ग ने play किया वही role यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ के Chief Minister ने जिसको हम उस समय उसको Prime Minister भी कहा जाता था and his name was Camille de Kavur Camille de Kavur तो Kavur ने वही role play किया जो ओटोवन बिसमार्ग ने play किया और जो कैसर विलियम फस्ट ने role play किया वही King Victor Second King Vector Emmanuel Second इसने role play किया और Sardinia Piedmont was in leading role so in this way we can say that after 1848 means that the mantle now fell on Sardinia Piedmont under its ruler King Vector Emmanuel Second to unify Italian states through war तो इसके बाद कुछ wars होते हैं इसके बाद Chief Minister Kavur का जैसे मैंने आपको पता है Camille de Kavur पूरा नाम था इनका उन्होंने इस मुमेंट को लीड किया Italy के different states को unified करवाने के लिए और इसमें उसकी help मिली revolutionaries की help उसको मिली अब हम बात करें तो Camille de Kavur कौन था Camille de Kavur ना तो एक revolutionary था जानि की जो पूरा का पूरा revolutionary है और नहीं एक democrat था उसने एक बीच का रास्ता अपनाया and he was very great diplomat right काफी ज़्यादा उसने tactful diplomatic way से France के साथ alliance किया और Sardinia Piedmont को और उसमें Austria को हराने के लिए Sardinia Piedmont ने जब Austria को हराया तो उसमें उसने France के साथ alliance बनाया और 1859 में उसने Austria को हराया after that apart from regular troops a large number of armed volunteers under the leadership of Jesse P. Garibaldi joined the fray और ये revolution था Jesse P. Garibaldi जिसके बारे में हम पढ़ेंगे थोड़े देर में 1860 में उन्होंने क्या किया South Italy में मार्च किया और Kingdom of Two Sicilies को हरा दिया and succeeded in winning the support of local peasants in order to drive out the Spanish rulers क्योंकि Bourbon Kings of Spain यहाँ पे थे South में उनको हराया 1861 में Victor Emmanuel II was proclaimed King of United Italy तो इस तरह से Austria को हराने के बाद Center में Pope को भगा दिया and after that South में Spain के जो Bourbon Kings थे उनको हराने के बाद ये Italy जो है वो unified हो गया and after that however much of Italian population among whom state of illiteracy were very high remained blissfully unaware of liberal nationalist ideology यानि कि उनको बिल्कुल नहीं पता था कि liberal nationalist जो है वो किस तरह के ideology रखते हैं and they were not aware regarding the unification the peasants masses who had supported Gary Baldy in Southern Italy had never heard of Italia उन्होंने इटालिया के बारे में नहीं सुना था just they believed that La Talia was Victor Emmanuel's wife La Talia just they listened and they used to consider regarding it ये मैप है दोनों मैप आप देख सकते हैं figure 14 एक ये अगर हम बात करें हैं तो Italian states before unification 1858 का मैप है देखिए नोर्थ में यहां आपको Savoy, Sardinia दिख रहा है लॉंबार्डी, Venesia Pama, Modena Tuscany और इसके बाद पैपल states हैं जो Pope के अंडर में थे ये सारा Spain के Bourbon Kings के अंडर में था और यहां पे इस मैप में आप देख सकते हैं Italy after unification तो पूरा का पूरा unified हो गया यहां पे आपको different states दिख रहे हैं अलग-अलग से ruling authorities के अंडर में थे और यहां पूरा Italy देखे एक color में दिख रहा है चीफ मिनिश्टर जो था साड़िनिया पीडमोंट का यह याद रखना है प्रस्या प्लेट वरी इंपोर्टेंट रोल लीडिंग रोल इन उनिफिकेशन ऑफ जर्मनी जबकि आपको याद रखना है कि साड़िनिया पीडमोंट ने वही रोल प्ले किया इसको हम इसको हम स्ट्रेंज केस कहते हैं क्यों कहते हैं स्ट्रेंज केस क्योंकि ब्रेटेन में एक ऐसे revolution हुई जिससे सालों साल पूराना चला रहा kingship या monarchical system जो है वो खतम हो गया right so this was in britain formation of nation state was not the result of a sudden appeal or revolution it was the result of long drawn out process there was no british nation prior to the 18th century the primary identities of the people who inhabited the british cells were ethnic ethnic kis-kis mein english welsh scott or irish alag-alag unki ethnic city thi or alag-alag identification unka tha all of these ethnic groups had their own cultural and political traditions but as the english nation steadily grew in wealth importance and power it was able to extend its influence over the other nations of islands abh yeh sare thay english thay wales thay scott thay irish thay yeh sabhi logon mein sabse zyadha powerful korn ban gaya english ban gaya right unke paas power bhi zyadha a gay unki language unka culture yye sara ka sara in me follow kiya jane laga aur is tarah se english parliament ne english parliament has seized power from the monarchy in 1688 ithni bady proportion mein log ikhattah huye jhaan peh toh us semei joh hai king had to abdicate without any kind of harm to the people and to the property is com splendid revolution khaatay hai kya khaatay hai splendid revolution it is the strange case of britain kya ki eek eek is sirf revolution se jis mein kooi violation nahi hua kisiko nukshan nukshan nahi hua even kooi kisi bhi tarah ka wahaan peh nukshan nahi hua toh 1688 meh joh splendid revolution hua iske baad meh monarkal system wahaan khatam ho gaya aur parliamentary system britain meh a gaya the act of union act of union yeh pass hua 1707 meh kis kis ke bici meh sign hua tha england scotland ki in honne milke england or scotland united kingdom of great in great britain bana liya right lekin iska matlab toh dhonoh ke bici meh joh hai combination tha england or scotland lekin ispeh impact kiska hua england ka the british parliament was henceforth dominated by its english members growth of british identity means scotland's distinctive culture and political institutions were systematically suppressed yani ki wahaan peh scotland ka joh culture tha usko suppressed kiya gya aur catholic clans joh thay that inhabited in the scottish highlands suffered terrible repression wherever they attempted to assert their independence yani ki scotland be rehne wale joh clans thay they were suppressed and they were exploited by the english people the scottish highlanders were forbidden to speak their gallic language kyunki wo gallic language bholte thay aur unko english language bholne peh joh hai unko eek tarah se english was imposed on those people and they were compelled to speak english language ireland ke agar baat kerhen toh issi tarah ka ireland ke saath bhi hua it was a country deeply divided between catholics and protestants toh yahan pe bhi dhonoh ke bici me catholics or protestants yahan pe bhi dhonoh ke bici toh english help the protestants of ireland english nne kis ka saath dhya ireland nne ireland nne saath dhya ireland ke protestants ka ki unki dominance woahan pe joh hai over a largely catholic country joh hai uske oopper dominance ho jai catholic joh hai they revolt again against british dominance were suppressed after a failed revolt led by wolf taun and his united irishman 1789 me joh unho nne eek revolt karne ki kooshis ki thi uske baad usko dba dhya gaya tha toh after that incorporated into united kingdom in 1801 unko eke wahan pe agreement karna pada a new british nation was forced through the propagation of a dominant english culture toh wahan english culture follow kiya gaya for example scotland bhi tha island bhi tha england bhi tha lakin great britain uk yarni ki united kingdom of great britain meh british ka hi toh british flag chala jis ko am union jack kehetha hai national anthem bhi britain ka chala jis ko god save our noble king or english language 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 english toh yeh 3 example aapko yad rakhne hai of the english domination in united kingdom of great britain so these were actively promoted and the older nation survived only as subordinate partners in this union toh uk tha uske anzirf eek subordinate ki tarah kaam kiya scotland etc ne unki aapni joh identity thii woh kaafi iske niche suppressed hooghe and this is about jesse p garibaldi 1807 he was born in 1807 or 182 mein unki death hooghe thi or italy ke unification me kaafi important role in hoon nne play kiya in 1833 he met mezzini and he joined young italy to young italy kis nne bina hai thi jessi mezzini nne bina hai thi after that he participated in a republican uprising in piedmont in 1834 and then in 1854 he supported victor emmanuel second in his efforts to unify italian states in 1860 garibaldi led the famous expedition of thousand of south italy yad rakhna aapko ki the thousand to south italy yeh expedition kis nne lead kiya kone thaa iska leader to aapko bata na hai 1860 mein yeh huwa tha aur garibaldi iska leader tha so in this way different points are there about garibaldi and the leading role was played garibaldi led an army volunteers to rome to fight the last obstacle to the unification of italy in 1867 pepal states where the french garrison was stationed the red shots proved to be no match for the combined french and pepal troops it was only in 1870 when during the war with prussia france withdrew its troops from rome that the pepal states were finally joined to italy so in this way this figure you can see figure number 15 garibaldi helping king victor emmanuel second of sardinia piedmont to pull on the boot named italy english caricature of 1859 english caricature thaa joh chhap gaya thaa 1859 mein so you can see so dear students in this video we have discussed the power topics you have to revise the topics or is topic se aapko 15 mcqs joh hai banane hai aap unko banayye और उसके बाद में हम लोग oral test भी लेंगे जो next हमारी live class होगी उसमें so you have to revise the chapter thank you have a nice day